जय श्री कृष्ण। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाली हूँ Nasturtium प्लांट के बारे में, और ये दो तीन वैरायटी में आता है प्लांट। और फ्रेंड्स, पूरी ओवरऑल इसकी पॉट साइज़, इसकी सॉइल मिक्स, इसके जो फर्टिलाइज़र है उसके ऊपर पेस्ट अटैक और इसका जो सीज़न है प्लांट का ग्रोइंग सीज़न, उसके बारे में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए। और आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ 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 आप मेरा चैनल पे आते हैं और वीडियोस देखते हैं लेकिन लाइक नहीं करते, सब्सक्राइब नहीं करते। प्लीज़ फ्रेंड्स, जितने भी लोग आप लोग वीडियो देख रहे हैं, प्लीज़ एक लाइक तो कर दीजिए, एटलीस्ट सब्सक्राइब भी कीजिए, ताकि अगर आपको ये वीडियोस पसंद आते हैं ना तो सब्सक्राइब करने से आपको ही फ़ायदा है कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंच पाएगी और आप मेरे वीडियो सबसे पहले देख पाएंगे। तो फ्रेंड्स, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए फटाफट। नीचे जो रेड बटन दिख रहा है आपको सब्सक्राइब का, उसको प्रेस करना है, ये बिल्कुल फ्री है। तो फ्रेंड्स, Nasturtium बहुत ही हार्डी प्लांट है। एक बार अगर आपके गार्डन में आ गया तो ये कभी भी आपके गार्डन से नहीं जाएगा। वो कैसे मैं बताती हूँ आपको। सबसे पहले इसके पॉट साइज़ की बात करते हैं। तो अभी आप देख रहे हैं ये छः इंच के बास्केट में लगा है और आप इसे छः इंच से लेके बारह इंच तक के गमले में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। बेल नुमा ये पौधा दिख रहा है, लेकिन ये बेल नुमा नहीं है, ये नीचे से अपने न्यू न्यू शूट्स निकालता रहता है और पुरानी शूट्स इसकी डाउन हो जाती है और न्यू शूट्स फिर से चलने लगती है। तो इसी तरीके का ये प्लांट है। और फ्रेंड्स, इसका ग्रोइंग पीरियड मैं आपको बता देती हूँ कि नवंबर से लेकर के आप इसको अप्रैल तक बहुत अच्छे से ग्रो कर सकते हैं, बाय सीड्स भी और बाय प्लांट अगर नर्सरी से लेके आते हैं तो भी। अभी मैं आपको एक चीज़ दिखा रही थी, वो इसका एक सीड था, आगे मैं आपको फिर से दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर हम बात करें इसके सॉइल मिक्स की, तो सॉइल मिक्स होना चाहिए पचास percent garden soil, thirty percent compost और ट्वेंटी परसेंट कंस्ट्रक्शन सैंड, या फिर टेन टेन परसेंट कोकोपीट या कंस्ट्रक्शन सैंड, दोनों में से कुछ भी ले सकते हैं। सर्दियों में स्पेशली ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है, तो ध्यान रखिए कि कोकोपीट कम ही डालें क्योंकि पानी को एब्जॉर्ब करके रखता है ना, तो सैंड ज़्यादा से ज़्यादा डालेंगे तो पानी जो है स्टोर नहीं होगा पॉट में और निकल जाएगा बहकर। अब इसकी सनलाइट रिक्वायरमेंट की बात करते हैं तो फुल सन लविंग ये प्लांट है, जहाँ पर पूरे दिन की धूप हो इसे प्लेस कर दो, बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। लेकिन मार्च के महीने में और अप्रैल के महीने में इसे थोड़ा सा सेमी शेड में रखें, जहाँ जाती हुई धूप या आती हुई धूप सुबह की इसके ऊपर पड़े तो ये और अच्छे से मई तक भी ग्रो कर सकता है और बारिशों में तो फिर से रीग्रो हो जाता है। जैसे ही मार्च का महीना आएगा ना, इसकी सीड्स आप कलेक्ट करके रख लीजिए, या फिर अभी जैसे जैसे सीड पॉट बनता जाए इसके कलेक्ट करते रहिए। सीड पॉट कलेक्ट करने से क्या होगा ना कि आप जब अक्टूबर नवंबर आएगा तो आप फिर से इसके सीड्स लगा दीजिए, ये फिर से रीग्रो हो जाएगा। तो बहुत ही हार्डी प्लांट और कभी ना गार्डन से जाने वाला प्लांट ये इसीलिए है क्योंकि इसके सीड्स आपके गार्डन में आपके पास स्टोर होके रह सकते हैं और बहुत ही हार्डी हार्डी सीड होते हैं। हार्डी का मतलब होता है थोड़े बिग साइज़ के, जैसे बीन्स वगैरह के सीड्स होते हैं ना, वैसे तो वो बहुत जल्दी ग्रो भी हो जाते हैं। और देखिए कितनी सारी कलियाँ बन रही है, बहुत जल्दी इसका वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि किस तरीके से आप जो है Nasturtium पे बहुत सारी फ्लावरिंग ले सकते हैं, उसका तरीका भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगी। फ्रेंड्स, अब इसके ऊपर फर्टिलाइज़र की बात करें तो वैसे तो मैं जब पौधा लगाती हूँ तब मैं इसमें डीएपी का अप्लाई कर देती हूँ और डीएपी महीने में एक बार दे देती हूँ, इससे काफ़ी भर भर के फूल आते हैं। और फ्रेंड्स, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये सीड पॉट है, इसमें जब ये पूरा पक जाएगा तो इसमें से मैं सीड्स निकाल के कलेक्ट करके रख लूँगी और फिर अक्टूबर या नवंबर में मैं फिर से ग्रो कर दूँगी या अगस्त में ही कर दूँगी। बट मैं अगस्त में इसलिए नहीं करती हूँ क्योंकि नवंबर तक कभी-कभी बारिशें चलती है तो पौधे पे अगर थोड़ा भी पानी लगता है तो वो ख़राब हो जाता है। इस वजह से अक्टूबर में ग्रो कीजिए ताकि नवंबर तक पौधा रेडी हो जाए और दिसंबर से फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाए। तो ये सीड्स आप कलेक्ट करके रख लीजिए। फर्टिलाइज़र की हम बात कर रहे थे, डीएपी में बता चुकी हूँ। उसके अलावा मैं जीवामृत यूज़ करती हूँ अगर मैंने बनाया हुआ होता है तो। लेकिन अगर जब मुझे काम चलाना होता है ना कि टाइम नहीं है, समय नहीं बचा है, तो मैं डीएपी डाल देती हूँ फूलों वाले पौधों में, तो वो इजीली रूट्स से भी स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं, पत्तियाँ भी बहुत अच्छी आती है। जब पत्तियाँ अच्छी आती है तो फूल भी बहुत अच्छे आते हैं। तो डी डीएपी एक इंस्टेंट फास्ट ग्रोइंग जो है खाद है, वरना जीवामृत भी फास्ट ग्रोइंग खाद है। लेकिन जीवामृत से क्या होता है ना कि उर्वरक शक्ति बढ़ती है मिट्टी की भी, पौधे की भी, और जो है कि ऑर्गेनिक है वो पूरी तरह। और लेकिन उसमें एक चीज़ है कि समय, उसमें समय बहुत देना पड़ता है आपको अपने प्लांट के लिए हर हफ्ते में उसको अप्लाई करना पड़ता है, तभी वो बहुत अच्छा। लेकिन उसकी जो चमक होती है ना पौधे में जीवामृत की, वो तो बिल्कुल अलग होती है। पौधा बहुत ही लश ग्रीन होता है उससे। और इम्पेशंस के फूल देखिए ऑरेंज कलर के, येलो कलर के भी आते हैं, ऑरेंज कलर के भी आते हैं। पत्तों, इसके पत्ते कितने बढ़िया है, अगर फ्लावर ना भी आए तो इस, ये डेकोरेटिव प्लांट से कम नहीं है। हैंगिंग बास्केट में आप इसे लगा सकते हैं, बहुत सुंदर लगता है ये पौधा। और फूल की कलियाँ देखिए कैसे आती है इसकी, बहुत ही बढ़िया तरीके से आती है। ये देखिए कितनी सुंदर कलियाँ आ रही है, फूल भी बहुत सुंदर, कलियाँ भी बहुत सुंदर, और अगर फूल कली ना आए तो पौधा भी बहुत सुंदर। तो बहुत बढ़िया तरीके से ये प्लांट ग्रो होता है और मुझे बहुत अच्छा लगता है। फ्रेंड्स, अगर आप इसके ऊपर पेस्ट अटैक की बात करें तो इसके ऊपर मैंने अभी तक तो कोई पेस्ट अटैक देखा नहीं है, और थोड़ा सीजनल प्लांट है ना, तो इसके ऊपर कोई पेस्ट अटैक होता हुआ दिखेगा भी नहीं। फ्रेंड्स, अगर हुआ भी तो आप नीम ऑयल का स्प्रे हफ्ते में एक बार, पंद्रह दिन में एक बार, मतलब महीने में दो बार तो करना ही है आपको। नीम ऑयल नहीं है आपके पास तो बायो एंजाइम, बायो एंजाइम नहीं है तो आपके किचन में बेकिंग सोडा होगा, बेकिंग सोडा भी नहीं है तो आपके पास liquid hand wash, liquid dish wash कुछ तो होगा, बस उसी को हाफ टी स्पून एक लीटर पानी में घोल के स्प्रे कर दीजिए तो आराम से सब साफ हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, यही था Nasturtium के ऊपर वीडियो। इससे रिलेटेड अगर और कोई जानकारी आप चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। कोई प्लांट परचेस करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए फ्लावर्स एंड किचन गार्डन, वहाँ पर मैसेज कीजिए, मैं आपको पूरी डिटेल दे दूंगी।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा।